तर्मान तक खोले तर्मान के साथ में पाफुन के साथ क्या जाए और अब पॉइंट जहां अर्मान ने रूही से मांगी माफी जी हाँ, सीरियल के अपकमिंग एपिसोड में अब तक आपने देखा की कैसे अर्मान ने रुही से तोड़ दी है अपनी शादी और अब अर्मान दादीसा के सामने इस बात का करता है, खुलासा की वो करता है, सिर्फ अभिरा से प्यार और फिर दादीसा के पैर भी पकड़ लेता है। इसी के साथ ही अर्मान अभिरा को अपनी दिल की बात कहने के लिए डोड़ा चला जाता है और कार से निकल जाता है। वहीं दूसरी तरफ रूही कलपना कर रही है कि सभी घर वाले उसे यह एहसास दिला रहे हैं कि अर्मान सिर्फ अभिरा से प्यार करता है। यह सब रूही सुनना नहीं चाहती और घर से निकल जाती है। जिसके बाद कहानी में आता है ट्विस्ट जब रूही अर्मान की कार से टकरा जाती है। पिर वहां से रूही को होता है एहसास और जब अर्मान कार से बाहर निकलता है तब रूही अपनी सगाई की अंगूठी निकालकर अर्मान के हाथ में दे देती है। वहीं दूसरी तरफ अर्मान को अपनी गलती का एहसास होता है और उसे महसूस होता है कि मंडप में रूही के साथ गलत किया। जिस वजह से रूही से माफी मांगने के लिए अर्मान गोयन का हाउस चला जाता है और जब वह पहुचता है तो गोयन का हाउस के दर्वाजे को जोर-जोर से खटखटाता है और फिर भी दर्वाजा नहीं खुलता। लेकिन बाद में जैसे ही दर्वाजा खुलता है अर्मान जटके से मनीश जी के पैरों में गिर जाता है वहीं अर्मान उठकर हाथ जोड़ कर रूही से मिलने की अनुमती मांगता है पहले तो स्वर्णा मना करती हैं कि हम तुम्हें रूही से नहीं मिलने देंगे लेकिन मनीश जी अर्मान को सिर्फ पांच मिनट का समय देते हैं रूही से मिलने के लिए जिसके बाद अर्मान भाग कर अंदर जाता है अर्मान जो ससुर के कदमों में गिरे है अचली उसने कांडी कुछ ऐसा किया है कि हमारी बेटी को मंडप में ऐसी छोड़ दिया है तो obviously as parents we are very angry क्योंकि रूही बहुत ही जादा involved थी अर्मान के साथ और उसे बहुत जादा उसके साथ hopes थे तो उसने जो किया है उसका treatment उसको अभी मिल रहा है मुझे पता नहीं उन्होंने 5 में महलत क्यों दिये क्योंकि मैं तो completely against थी उसके पर अभी देखते उपर जाके सीन में क्या होता है but I think that's a good thing because Ruhi को finally realize होगा कि this is not meant for me actually you know as a character सभणा के लिए मुझे बड़ा मजा आ रहा है because हमेशा मैं बहुत positive रहती हूँ like Manishi हमेशा गुसा करते है Manishi major decisions लेते है as the head of the family तो मुझे जब ऐसे scenes आते हैं जो मैं चिलाना होता है गुसा करना होता है तो बड़ा मजा आता है it's something different you know it gives like a different flavor to your character जहां अर्मान रूही से मिलने जाता है वह देखता है कि रूही जिंदा लाश की तरह बैठी हुई है वहीं अर्मान रूही से माफी मांगता है और उसके पैरों के नीचे बैठ जाता है तो उसके पैरों के नीचे बैठ जाता है बाच मिनर कदम ओए अब